कि युदा मंड़ुप्रदेस सरकार का अभी फर्मान उन देखा जैसे मुक्प मंघ में यह कुई यू यू वन्होंने फैसला सुनाएगी जितने भी दुकान दार चोटे मोटे जो मटन मचली बेशते हैं इनको लेकर एक फैसला सुनाएगा जिसमें उन्होंने कहा कि इस तरीके से आप बिना पर्मीशन के सर्वजनिक इस तरीक नंसे तरीके सरकारे जो चोटे जो लोग से बजार में बहुंच के बेशते हैं रोट के किनारे जमीन फटिम बेशने के मुर्गी मेटन बेचने से एक परिवार का घर चलता हैं लेकिन साथन ने उपर फ्रहार कर आप एक तरब नौकरी नहीं नहीं आपको नौकरी देना चीए था, जाद से जाद वेकेंसी निकालना चीए तो उसकी जगह आप क्या कर रहे हैं? छोटे-छोटे जो दुकान दारे, बिचारे जो छोटे-छोटा धंदा करके अपना घर परिवार का पेट पालते हैं, उनके उपर प्रहार करना, ये गलत मानसिक हम विरोत करते हुए हम ग्यापन भी देंगे, और हम सरकार से कहना चाहते हैं कि इस तरीके के आप फैसला लेके आम जनता को परिसान करने का काम कर रहे हैं, आपका काम था कि हमारे लिए अलग से रोजगार के साधन हमें उपलाब्द कराना, आप उल्टा हम से हमारे सारे एक ताइम मचली बेशते थे और अपना घर का खर्चा चलाते थे, अब आप ये कागज के चक्कर में तैसिल जाएंगे, वहां से आवेदन लगाएंगे, वहां से परमीशन लेंगे, उनकी गार्ड लाइन बनेगी, इतना सारा ताम जाम ये गाउं का विक्ति नहीं कर पाएगा, लेकिन आज सरकार गाउं के लोगों से रोजगार चीन कर उनको एक विरोजगार बनाने का काम कर रही है, अचानक एक विक्ति के लिए ऐसा कानून बना देना और उनका अचानक मचली बेचना गर बंद हो जाएगा, तो उनका घर का कर्चा कहां से चलेगा, और ऐसे ही सरकार और कलेक्टर सासन प्रसासन मिलके आम नागरिक और छोटे-छोटे धंदा करने वाले लोगों को परिसान करने का काम करें इसका खिलाफ हम पूरी की पूरी जनता है और सासन प्रसासन तक हम यह संदेश पहुचाना चाहते हैं कि आपके दौराद लिया गया यह निड्ने हम सबके खिलाफ है आप ऐसे निड्ने लेने से पहले आपको सोच और विचार करना चाहिए अस्तामिया की जनता आज यहां पर बैठके इस चीज को लेकर बात रखी आने वाले समय पुरे मद्द प्रदेश के लोग इसका विरोत करेंगे और हम कहना चाहेंगे कि भाच्पा सरकार के बने हुए है भी मुश्किल से कुछ दिन हुए है और इस तरीके के फैसला लेना लाओड स्पीकर कर्वाना अप मंदिर मंज़ितों से इस्पीकर हटवाने का फैसला देला रहे अरे आप उन चीजों में नहीं सोच रहे हैं कि किसान के सांथ क्या हो रह आप ये नहीं सोच रहे कि कितने सारे बच्चे बिरोजगार घूम रहे हैं आप ये नहीं सोच रहे कि कोट कचेरी में कितने सारे लोगों का केस चल रहा है इसको लेकर आप कोई निड्ने नहीं लेंगे आप निड्ने लेंगे लौड स्पीकर वाले आप निड़ने लेंगे मटन मचली बंद करने वाले ये बिवाधित निड़ने लेने का ये फैसला किया जा रहा है सरकार चाहती है कि हम आपस में लड़ते रहें लेकिन हमारी मुख मांगो पे आप बिल्कुल फोकस न करें कई किसान आज बिजली बिल नहीं भर पा रहें अधिकतर किसानों की जमीन गिर्वे रखे हुई है बैंके कई लोगों से पैसा बसूली करने के लिए उनको बहुत टॉचर कर रही है पूरे मद्द प्रदेश के लोगों को खानाए के लिए उनको पाबंदी लगाने लगो इतना सारे नियम कानून बनाने लगो अरे मटन मचली खाते हैं तो सरीर स्वस्त रहता है और बच्पन से हम खाए हुए लोग है लेकिन इस तरीके के फैसला लेकर हमें मार्ग से दिसा से भटकाने का काम किया जा रहा है लड़वाने का काम किया जा हम सासन से निवेधन करते हैं कि पूरे चनवाडा जिला और मद्द प्रदेश के अंदर इसका विरोध प्रदर्शन होगा जिसकी सुरुआ जास्तामिया के चोटे से ग्राम से आपको देखने को मिला हम लड़ेंगे खाने के लिए भी लड़ेंगे पढ़ने के लिए भी लड़ेंगे जमीन बचाने के लिए लड़ेंगे और हमारी जमीन अगर चीनों गोए तो उसके खिलाब भी हम लड़ेंगे हम पैदा ही लड़ते हुए हुए हैं और सरकार ये काम अगर लगतार करेगी तो हम लड़ना बिल्कुल बंदने करेंगे क्योंकि हम लड़ने वाले लोग है हम गुलाम होकर सांध बैठने वाले लोग नहीं है इसके लिए मद्ध प्रदेश सरकार सुन ले कान खोल के इस बात को कि हमारी जल जंगल जमिन बचाने के लिए हम जैसे लड़ेते बैसी हम हमारे लिए इस प्रकार के खाने पीने की चीजों में पावंदी लगाने वाले फैसले के खिलाब भी हम लड़ने के लिए तयार है हमारी एकता जिन्दाबाद लडेंगे हर जोर जुल्म की टक कर में हम उन तवाम बजार हाट में मारकेट में मचली मटन बेचने वाले तवाम छोटे शोटे वैपारियों से आग्रे करना चाहते हैं कि इठिये अपने हाब और अदिकारी के लिए आपको बैठने की जरूद नहीं है दुवक्य आप मत बेटिए हमारा साथ दीजिए गुणवाना की लोग आपके साथ कड़ें ये मुद्दा कोई कांग्रेस को लोगों नहीं उठा ये मुद्दा सर्वप्रतम गुणवाना की लोग आप सलक में उतर के उठा रहें उन तमाम छोटे-छोटे बैपारियों से हम निवेधन करना चाहते हैं कि आप बेचिए मतन मचली आप बेचिए गाउं गाउं जाकर आप बेचिए असानी से हर गरीब के घर तक भी मतन मचली पहुँचे इसके लिए हम आपके साथ कड़े हुए हैं और सरकार के ऐसे फैसले का हम विरोध करते हैं और आइए आप हमारा साथ दीजिए आइए सड़क में उतर के हम लोग इस चीज का विरोध करते हैं अज इतनी बड़ी पाइटी है कांग्रेस और बड़ी बड़ी पाइटी है वो नहीं उतर रही सड़क में लेकिन आज गुणवान है कि लोग हर छोड़े-छोड़े बैपारियों के साथ खड़ें इसलिए सहीं लोगों का पहचान करें और हमारा साथ दें और हर तैसल ब्लॉ सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं है सरकार चाहती है कि बस लड़ते रहे भेड़ते रहे इसलिए बिल्कुल लड़ते रहे ह्यों हमारा साथ दीजिए बहुत-बहुत धन्यवाद करो हम तुमारे साथ लोगे फोटू लेवां